गाईस सैम्संग यूजर की निए अच्छी ख़वर आ रही है कमपनी ने भारत में अपनी गेलेक्सी F सीरीज का एक और नया स्मार्टफोन लेकर आ रही है जो कि सैम्संग गेलेक्सी F34 5G के नाम के साथ लौंच होगा कमपनी ने फोन की फोटो सहीत कही एहम इसी के सन को रिवील कर दिया है सैम्संग गेलेक्सी F34 बहुत ही जल इंडियन मार्किट में एवलावल होने वाला है इसमें क्या खास होगा यह है आपको इस वीड़ों पना चलेगा सैम्संग गेलेक्सी F34 5G फोन में तिरपर एर कैमरा देखने को मिलेगा कमपनी ने बताया है कि फोन के बैक पैनल पर 50 मेट पिसल का प्राइमी सेंसर मौजूद रहेगा जो की OIS फीचर से लैस होगा इस तकनीक के चलते चलते हुए भी बिना शेक हुए फोटो और वीडियोस कैप्चर की जा सकती है फोन के कैमरे में 16 मेट पिसल का इन विल्ट लैंस मौजूद रहेगा और यह फन मोड और सिंगल टैक जैसे फीचर से लैस रहेगा सेमसंग गलेक्सी F34 5G बाटर ड्रॉप नौज डिस्पले पर लॉंच किया जाएगा कमपनी का कहना है कि फोन में सूपर एमुले डिस्पले स्क्रीन देखने को मिलेगी जो की 120 हर्स रिफ्रेज टेट पर काम करेगा इस फोन की स्क्रीन पर 1000 निर्स तक की ब्राइटनेस के साथ ही बिजन बुस्ट टेक्नोजी भी देखने को मिलेगी यह बैजर लेड डिस्पले कब्ड एजवाली होगी जिसमें चिन पाड़ भी मौजूद रहेगा सैमसंग गलेक्सी A34 5G फोन को भी 6000 अमेज बैटरी की साथ लोंच किया जाएगा इस बैटरी को 30 से चार्ज करने के लिए इसमें फार्ट चार्जिंग भी आपको दी जाएगी सैमसंग ने बताया है कि एक बार फुल चार्ज करने के बाद यह मौईल दो दीन तक की बैटरी बैकप देने की सैमसंग ने अभी अपकमी स्मार्ट फोन की लोंच डेट से परदा नहीं उटाया है हमारा अनुमान है कि यह मौईल फोन अगस्त के महीने में आपको इंडियन मार्किट में देखने को मिल जाएगा और इसकी कीमत अठायार के करीब रखी जाएगी बागी दोस्तों देखना यह है कि ये स्माटफून कवाएगा यानि कि किस टेट को आने वाला है अगस्त के महीने में बागी दोस्तों कोई भी इन्फोर्मेशन आएगी इस फोन को लोंच टेट को लेकर तो सबसे पहले इसी चैनल पर आपको मिल जाएगी बागी इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजिए इस फोन के अपडेट के लिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और मैं मिलता आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई